C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 7 की विज्ञान की पाठ्यपुस्तक। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ 16 है। शीर्षक, जल एक बहुमूल्य संसाधन। पृष्ठ 203 से पृष्ठ 215 तक। पृष्ठ 203। जल है तो कल है। यदि जल उपलब्ध है तो आपका भविष्य सुरक्षित है। आप शायद जानते हो कि प्रतिवर्ष 22 मार्च का दिन विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक विद्यालय में जल दिवस मनाया गया और आपके आयु वर्ग के बच्चों से पोस्टर आमंत्रित किए गए। उस दिन प्रस्तुत किए गए कुछ पोस्टरों को चित्र 16.1 में दिया गया है। यहाँ पृष्ठ 203 पर चित्र 16.1 दिया गया है। ये चित्र बच्चों द्वारा बनाए गए कुछ पोस्टरों का है। इन पोस्टरों में लिखा है, जल की हर बूंद बचाएं,
प्रत्येक बूंद बहुमूल्य है।
जल की बचत करें।
मेरा परम मित्र जल। इन पोस्टरों से आपको क्या संदेश मिलता है? अपने प्रेक्षणों को अपनी नोटबुक में लिखिए और उनकी चर्चा अपनी कक्षा में कीजिए। क्या आपने कभी घर अथवा विद्यालय में जल की कमी महसूस की है? आपके माता-पिता और शिक्षक प्रायः आपको जल बर्बाद न करने की सलाह देते होंगे। हर व्यक्ति का जल संरक्षण के महत्व की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए ही हम प्रतिवर्ष जल दिवस मनाते हैं।
पेयजल, धुलाई, खाना पकाने और उचित सफाई बनाए रखने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रत्येक व्यक्ति के लिए सुझाई गई जल की न्यूनतम मात्रा 50 लीटर प्रति व्यक्ति है। यह मात्रा प्रति व्यक्ति प्रतिदिन लगभग ढाई बाल्टी जल के बराबर है। क्या आपके परिवार को कम से कम इतना जल मिल रहा है? यदि हाँ, तो आपको अपने आप को भाग्यशाली समझना चाहिए, क्योंकि हमारे देश में लाखों लोगों को पर्याप्त जल नहीं मिलता है। आपके मित्रों और उनके परिवारों की जल की उपलब्धता की स्थिति कैसी है? अपने अनुभवों की उनके साथ चर्चा कीजिए।
कुछ स्थानों पर जल की अत्यधिक कमी है। नलों में पानी का ना आना, जल भरने के लिए लंबी कतारें, जैसा कि चित्र 16.2 में दिया गया है। लड़ाई झगड़े, जल की मांग के लिए धरने और प्रदर्शन आदि जैसे दृश्य विशेषकर ग्रीष्म काल में सामान्य रूप से सामने आते हैं। पृष्ठ 203 पर चित्र 16.2 दिया गया है। इस चित्र में जल एकत्र करने के लिए लोगों की लंबी कतार का एक चित्र दिया गया है।
पृष्ठ 204।
चित्र 16.3 में दी गई कुछ समाचार पत्रों की कतरनें इस स्थिति की ओर स्पष्ट रूप से इंगित करती हैं। क्या ये सत्य नहीं है कि हम जल की अत्यधिक कमी का सामना कर रहे हैं? यहाँ पृष्ठ 204 पर चित्र 16.3 दिया गया है। इस चित्र में समाचार पत्रों की कतरनें दी गई हैं। इन कतरनों में लिखा है, Water conservation. Are you water conscious? Simple ways to save water. Increase your productivity. What if 2006 gets less rain?
क्रियाकलाप सोलह दशमलव एक। समाचार पत्रों और पत्रिकाओं से जल की कमी से संबंधित समाचार, लेख और चित्र की कतरनें एकत्रित कीजिए। उन्हें अपनी स्क्रैप पुस्तिका में चिपकाइए और उनके बारे में अपने मित्रों से चर्चा कीजिए। जनता द्वारा झेली जाने वाली कुछ समस्याओं को सूचीबद्ध कीजिए और कक्षा में उन पर चर्चा कीजिए। जल की कमी पूरे विश्व के लिए चिंता का विषय बन गई है। ऐसा अनुमान है कि अब से कुछ ही वर्षों में विश्व के एक तिहाई से अधिक जनसंख्या को जल की कमी का सामना करना पड़ेगा। जल की कमी के विषय में चर्चा करने से पहले हमें ये जानना आवश्यक है कि हमारी पृथ्वी पर उपयोग के लिए कितना जल उपलब्ध है। वर्ष 2003 को अंतर्राष्ट्रीय अलवण जल वर्ष मनाया गया था, जिससे लोगों को इस प्राकृतिक संसाधन की निरंतर घट रही उपलब्धता के बारे में जागरूक किया जा सके।
सोलह दशमलव एक। कितना जल उपलब्ध है? अंतरिक्ष से लिए गए पृथ्वी के चित्र पर ध्यान दीजिए, जैसा कि चित्र 16.4 में दिया गया है। ये नीला क्यों है? निश्चय ही आप अनुमान लगा सकते हैं। यहाँ पृष्ठ 204 पर चित्र 16.4 दिया गया है। इसमें अंतरिक्ष से पृथ्वी नीली आभा लिए मालूम पड़ती है। आप जानते हैं कि पृथ्वी की सतह का लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से ढका है। पृथ्वी पर उपस्थित लगभग समस्त जल समुद्रों और महासागरों, नदियों, तालों, ध्रुवीय बर्फ, भौम जल और वायुमंडल में पाया जाता है। परंतु इसमें से अधिकांश जल इसी रूप में मानव उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं है। उपयोग के लिए उपयुक्त जल अलवण जल है, जिसे बोलचाल की भाषा में ताजा जल कहते हैं।
यहाँ दिए गए कुछ स्रोतों से उपलब्ध अलवण यानी ताजा जल की सापेक्ष मात्रा का आकलन करने के लिए क्रियाकलाप 16.2 कीजिए।
पृष्ठ 205। क्रियाकलाप 16.2। सारणी में दिए गए विभिन्न चरणों का अनुसरण करते हुए पृथ्वी में उपलब्ध अलवण जल का आकलन कीजिए। यहाँ एक सारणी दी गई है जिसे तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला चरण, दूसरा चित्र और तीसरा टिप्पणी। पहला चरण है, मध्यम आमाप यानी साइज की एक बाल्टी लेकर उसे जल से भर लीजिए। इसमें लगभग 20 लीटर जल आता है। इसके साथ दिया गया चित्र है एक भरी हुई बाल्टी। टिप्पणी है, मान लीजिए कि बाल्टी का जल पृथ्वी पर उपलब्ध कुल जल को प्रदर्शित करता है।
दूसरे चरण में लिखा हुआ है, एक पांच मिलीलीटर क्षमता का चम्मच लीजिए और बाल्टी में से 100 चम्मच जल मग जैसे किसी छोटे पात्र में डाल लीजिए। यहां चित्र दिया गया है जल से भरे एक मग का और टिप्पणी में लिखा है, ये पृथ्वी पर उपलब्ध अलवण जल को प्रदर्शित करता है।
तीसरा चरण है, मग से 30 चम्मच जल को कांच के किसी गिलास में डालिए। यहाँ दिया गया चित्र है 30 चम्मच जल से भरा हुआ एक गिलास। टिप्पणी है, यह भौम जल के रूप में पाए जाने वाले उपयोग योग्य जल की मात्रा के समान है।
चौथे चरण में लिखा है, अंत में मग में से एक चौथाई चम्मच जल निकालिए। चित्र दिया गया है एक चम्मच का, जिसमें थोड़ा सा जल दिया गया है और टिप्पणी में लिखा है, यह विश्व की सभी झीलों और नदियों में उपस्थित कुल अलवण जल की मात्रा को प्रदर्शित करता है।
बाल्टी में बचा जल समुद्रों और महासागरों में उपस्थित लवण जल यानी खारे पानी और आंशिक रूप से भौम जल के रूप में पाए जाने वाले जल को बताता है। ये जल मानव उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं है।
नहाने के मग में बचा जल उस जल को बताता है जो हिमीकृत रूप में हिमनदों, ध्रुवीय बर्फ और पर्वतों की स्थायी बर्फ में पाया जाता है। ये जल भी हमें आसानी से उपलब्ध नहीं है। बूझो ये जानकर चकरा गया कि हमारे उपयोग के लिए उपलब्ध जल की मात्रा इतनी कम है।
पहेली ने गणना करके बताया कि अलवण जल की मात्रा पृथ्वी पर उपलब्ध जल की कुल मात्रा का लगभग शून्य दशमलव शून्य शून्य छह प्रतिशत है। पृष्ठ 206।
हम में से अधिकांश लोग जल को एक असीमित संसाधन मानते हैं। क्रियाकलाप 16.2 से क्या आपको मानव उपयोग के लिए उपलब्ध जल की वास्तविक मात्रा का आभास हुआ है? क्या इस जानकारी से आपको चिंता हो रही है? इस विषय में अपनी कक्षा में चर्चा करिए।
सोलह दशमलव दो जल की अवस्थाएँ। क्या आपको डर है कि सतत उपयोग से किसी दिन उपयोग के लिए उपलब्ध समस्त जल समाप्त हो जाएगा? आप जानते हैं कि विभिन्न प्राकृतिक प्रक्रमों द्वारा पृथ्वी पर जल की निरंतर उपलब्धता करोड़ों वर्षों से बनी हुई है। ये सभी प्रक्रम सम्मिलित रूप से जल चक्र का निर्माण करते हैं। आपने कक्षा छह में जल चक्र के विषय में पढ़ा था। अपने शब्दों में लिखिए कि आप जल चक्र के बारे में क्या जानते हैं।
आप जानते हैं कि जल चक्र द्वारा परिचक्रण के दौरान जल इसकी तीनों अवस्थाओं अर्थात ठोस, द्रव और गैस में से किसी एक अवस्था में पृथ्वी पर कहीं भी पाया जा सकता है। ठोस अवस्था में जल बर्फ और हिम के रूप में पृथ्वी के ध्रुवों पर यानी बर्फ छत्रक, बर्फ से ढके पर्वतों और हिमनदों यानी ग्लेशियर में पाया जाता है। द्रव अवस्था में जल महासागरों, झीलों, नदियों के अतिरिक्त भूतल के नीचे यानी भौमजल भी पाया जाता है। गैसीय अवस्था में जल हमारे आसपास की वायु में जल वाष्प के रूप में उपस्थित रहता है। जल का उसकी तीनों अवस्थाओं के बीच सतत चक्रण द्वारा पृथ्वी पर जल की कुल मात्रा स्थिर बनी रहती है, जबकि समस्त मानव जनसंख्या तथा अन्य सभी जीव जल का उपयोग करते हैं। क्या इस जानकारी से आपको कोई राहत मिलती है? क्या आपको जल चक्र में सम्मिलित प्रक्रम याद हैं? क्रियाकलाप 16.3 आपको इसमें सहायता कर सकता है।
क्रियाकलाप सोलह दशमलव तीन। चित्र सोलह दशमलव पाँच में जल चक्र में सम्मिलित प्रक्रमों को संख्याओं द्वारा चिन्हित किया गया है। इन संख्याओं की सहायता से अस्त व्यस्त क्रम में लिखे गए प्रक्रमों के लिए सही शब्द लिखिए। यहाँ पृष्ठ 206 पर चित्र 16.5 दिया गया है। ये चित्र जल चक्र का है। यहाँ दिए गए अस्त व्यस्त क्रम में लिखे हुए शब्द हैं। एक, मझभौल, दो, श्पवा, तीन, नसंघन, चार, लदबा, पाँच, नर्जशपोवात्स, छः, स्यअंदतहन, सात, णवर्ष।
पृष्ठ 207।
अधिकांश शहरों और नगरों की अपनी जल आपूर्ति व्यवस्था होती है, जो नागरिक निकायों द्वारा संचालित होती है। जल को आसपास की किसी झील, नदी, तालाब अथवा कुओं से लाया जाता है। जल की आपूर्ति पाइपों के विशेष क्रम में बिछाए जाल द्वारा की जाती है। सामान्यतः ग्रामीण क्षेत्रों में जल की आपूर्ति इस प्रकार नहीं होती। वहां लोग अपने उपयोग के लिए जल सीधे उसके स्रोत से ही प्राप्त करते हैं। प्रायः लोगों, यहां तक कि बच्चों को जल लाने के लिए उसके स्रोत तक पैदल जाना पड़ता है। कभी-कभी जल स्रोत कई किलोमीटर की दूरी पर होता है, जैसा कि चित्र 16.6 में दिया गया है। बच्चों के लिए जल ढोने का ये कार्य अत्यधिक कष्टकारी है। ऐसे बच्चे प्रायः नियमित रूप से विद्यालय नहीं जा पाते हैं, क्योंकि उन्हें स्रोत से जल लाने में ही बहुत समय लग जाता है। हमारी जनसंख्या का एक बड़ा भाग अपने उपयोग के लिए जल कुओं, नलकूपों अथवा हैंडपंपों से प्राप्त करता है। इन स्रोतों को जल कहां से मिलता है? यहां पृष्ठ 207 पर चित्र 16.6 दिया गया है। इस चित्र में जल लेकर आती महिलाओं का चित्र दिया गया है। बूझो कहता है, महिलाओं को अनेक घरेलू कार्य करने पड़ते हैं। यदि उन्हें जल भी भरकर लाना पड़े तो उनके काम का बोझ और बढ़ जाता है।
सोलह दशमलव तीन। जल का एक महत्वपूर्ण स्रोत भौम जल। यदि हम किसी जलाशय के निकट भूमि में गड्ढा खोदें तो हमें वहां की मृदा आर्द्र यानी नम मिल सकती है। मृदा में आर्द्रता भूमिगत जल की उपस्थिति को इंगित करती है। यदि हम और अधिक गहराई तक खोदते चले जाएं तो हम उस स्तर तक पहुंच सकते हैं जहां मृदा के कणों के बीच के सारे के सारे रिक्त स्थान, अवकाश और चट्टानों के बीच के स्थान जल से भरे होते हैं, जैसा कि चित्र 16.7 में दिया गया है। इस परत की ऊपरी सीमा भौम जल स्तर कहलाती है। भौम जल स्तर विभिन्न स्थानों पर भिन्न-भिन्न होता है और ये किसी दिए गए स्थान पर परावर्तित भी हो सकता है। भौम जल स्तर एक मीटर से भी कम गहराई पर अथवा भूमि में अनेक मीटर की गहराई में हो सकता है। भौम जल स्तर के नीचे पाया जाने वाला जल भौम जल कहलाता है।
इस भौमजल का स्रोत क्या है?
वर्षा जल और अन्य स्रोतों जैसे नदियों और तालाबों का जल मृदा से रिसकर भूमि के नीचे गहराई में रिक्त स्थानों और दरारों को भर देता है। भूमि में जल का रिसाव अंतःस्यंदन कहलाता है। अतः इस प्रक्रम द्वारा उपयोग किए जा चुके भौमजल की पुनः परिपूर्ति हो जाती है। कुछ स्थानों पर भौमजल स्तर के नीचे स्थिर कठोर शैलों यानी चट्टानों की परतों के बीच भौमजल संचित हो जाता है। इस प्रकार संचित भौमजल के भंडारों को जलभर कहते हैं। जलभरों के जल को सामान्यतः नलकूपों अथवा हैंडपंपों की सहायता से बाहर निकाला जाता है।
पृष्ठ 208।
यहाँ पृष्ठ 208 पर चित्र 16.7 दिया गया है। इस चित्र में भौमजल और भौमजल स्तर को हैंडपंप और नदी और झीलों के माध्यम से कैसे बाहर निकाला जाता है, ये बताया गया है। साथ ही इसकी पुनः पूर्ति कैसे होती है, ये भी दिया गया है। चित्र में अलग-अलग चीजें इंगित की गई हैं, जैसे भौमजल, जलभर, भौमजल, पुनः पूर्ति, हैंडपंप, नदी और झील।
क्या आप किसी ऐसे स्थान पर गए हैं जहाँ निर्माण कार्य हो रहा हो? श्रमिकों को निर्माण के लिए जल कहाँ से मिलता है? आपने शायद पाया होगा कि ऐसे स्थानों पर भौमजल स्तर पर पहुँचने के लिए संछिद्रण यानी बोरिंग की जाती है। वहाँ कार्य करने वाले लोगों से मालूम कीजिए कि उन्हें जल पाने के लिए कितनी गहरी खुदाई करनी पड़ी। क्या हम भूमि के नीचे से निरंतर जल निकाल सकते हैं? ऐसा करने से भौमजल स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
सोलह दशमलव चार भौमजल स्तर का अवक्षय। भूमि के नीचे से निकाले गए भौमजल की पुनः पूर्ति प्रायः वर्षा जल के अवस्त्रवण यानी रिसाव द्वारा हो जाती है। भौमजल स्तर तब तक प्रभावित नहीं होता जब तक कि हम केवल उतना ही जल निकालते हैं जितने की प्राकृतिक प्रक्रमों द्वारा पुनः पूर्ति हो जाती है। तथापि जल की पर्याप्त रूप से पुनः पूर्ति न होने पर भौमजल स्तर नीचे गिर सकता है। ऐसा अनेक कारणों से हो सकता है। जनसंख्या में वृद्धि, औद्योगिक और कृषि गतिविधियाँ आदि भौमजल स्तर को प्रभावित करने वाले कुछ सामान्य कारक हैं। अल्प वर्षा एक अन्य कारक है जो भौमजल स्तर को नीचा कर सकती है। भौमजल स्तर को प्रभावित करने वाले अन्य कारक हैं वन अपरोपण यानी वनोन्मूलन और जन के अवस्त्रवण के लिए प्रभावित क्षेत्र में कमी।
जनसंख्या प्रसार। जनसंख्या बढ़ने से भवनों, दुकानों, कार्यालयों और सड़कों के निर्माण की मांग बढ़ जाती है।
इससे कृषि हेतु भूमि, उद्यानों और खेलों के मैदानों जैसे खुले क्षेत्रों में कमी आ जाती है। इसके कारण भूमि में वर्षा जल के अवस्त्रवण की दर कम हो जाती है। पृष्ठ 209। यदि खुले क्षेत्रों में इसी तरह कमी होती रही तो इसका क्या परिणाम होगा? याद रखिए कि पक्के फर्श से जल आसानी से अवस्रावित नहीं होता, जबकि घास के बगीचे, मैदानों आदि से जल तुरंत अवस्त्रवित हो जाता है। यही नहीं, निर्माण कार्य के लिए भी बड़ी मात्रा में जल की आवश्यकता होती है। इसके लिए प्रायः भौमजल का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार एक ओर हम अधिक भौमजल का उपयोग कर रहे हैं और दूसरी ओर विभिन्न प्रकार के निर्माण कार्यों के परिणाम स्वरूप हम भूमि में जल के अवस्त्रवण के अवसर कम कर रहे हैं। इसके कारण भौमजल स्तर का निरंतर अवक्षय हो रहा है। वास्तव में अनेक शहरों के कुछ भागों में भौमजल स्तर चिंताजनक रूप से अत्यधिक निम्न स्तरों तक पहुंच गया है।
बढ़ते हुए उद्योग। जल का उपयोग सभी उद्योगों द्वारा किया जाता है। हमारे उपयोग में आने वाली लगभग हर वस्तु के उत्पादन में कहीं न कहीं जल की आवश्यकता होती है। उद्योगों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। अधिकांश उद्योगों द्वारा उपयोग किए जाने वाला जल भूमि से निकाला जाता है।
क्रियाकलाप सोलह दशमलव चार। ऐसे कुछ उद्योगों के नाम बताइए जिनसे आप परिचित हैं। हमारे दैनिक जीवन में उपयोग किए जाने वाले और इनसे प्राप्त होने वाले उत्पादों की एक सूची बनाइए। अपने शिक्षक या शिक्षिका और माता-पिता से इस बारे में बातचीत करिए कि किस प्रकार बढ़ते हुए उद्योग धंधे भौमजल स्तर के नीचे गिरने के लिए उत्तरदायी हैं।
कृषि कार्य। भारत में अधिकांश किसान अपनी फसलों की सिंचाई के लिए वर्षा पर निर्भर करते हैं। नहरों जैसे सिंचाई तंत्र केवल कुछ ही क्षेत्रों में उपलब्ध हैं। इन तंत्रों में भी अनियमित वर्षा के कारण जल की उपलब्धता में कमी हो सकती है। अतः किसानों को सिंचाई के लिए भौम जल का उपयोग करना पड़ता है। जनसंख्या के बढ़ते दबाव के कारण कृषि के लिए भौम जल का उपयोग दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। इसके परिणाम स्वरूप भौम जल स्तर में लगातार गिरावट आ रही है।
सोलह दशमलव पाँच जल का वितरण। अनेक कारणों से विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में पाए जाने वाले जल के वितरण में बहुत असमानता है। कुछ स्थानों पर अच्छी वर्षा होती है और वह जल से समृद्ध हैं। इसके विपरीत रेगिस्तान हैं जहां बहुत कम वर्षा होती है। भारत बहुत विशाल देश है जिसके सभी क्षेत्रों में एक समान रूप से वर्षा नहीं होती। कुछ स्थानों पर अत्यधिक वर्षा होती है जबकि कुछ अन्य स्थानों पर बहुत कम वर्षा होती है।
अत्यधिक वर्षा से प्रायः बाढ़ आ जाती है, जबकि वर्षा की कमी से सूखा पड़ता है। अतः हमारे देश में एक ही समय में पर कुछ क्षेत्रों में बाढ़ और कुछ में सूखा हो सकता है।
क्रियाकलाप 16.5 हमारे देश में औसत वार्षिक वर्षा का वितरण चित्र 16.8 में दिया गया है। मानचित्र में उस स्थान को ढूंढिए जहां आप रहते हैं। क्या आपके क्षेत्र में पर्याप्त वर्षा होती है? क्या आपके क्षेत्र में वर्ष भर पर्याप्त जल उपलब्ध रहता है? यह भी संभव है कि हम किसी ऐसे क्षेत्र में रह रहे हों जहां वर्षा तो पर्याप्त होती है, फिर भी जल की कमी रहती है। क्या हम कह सकते हैं कि ये जल संसाधनों के कुप्रबंधन के कारण होता है?
पृष्ठ 210। यहाँ पृष्ठ 210 पर चित्र 16.8 दिया गया है। ये चित्र भारत का वर्षा मानचित्र है, जिसमें अलग-अलग जगहों पर वर्षा के वितरण को सेंटीमीटर में दिया गया है।
वर्षा सेंटीमीटर में लिखा गया है, कहीं 400 से अधिक, कहीं 200 से 400 सेंटीमीटर, कहीं 100 से 200 सेंटीमीटर, कहीं 60 से 100 सेंटीमीटर, कहीं 40 से 60 सेंटीमीटर, कहीं 20 से 40 सेंटीमीटर और कहीं शून्य से 20 सेंटीमीटर। आभार में लिखा है, पहला, भारत सरकार का प्रतिलिप्याधिकार 2007।
दो, भारत के महासर्वेक्षक की अनुज्ञानुसार भारतीय सर्वेक्षण विभाग के मानचित्र पर आधारित।
तीन, समुद्र में भारत का जल प्रदेश उपयुक्त आधार रेखा से मापे गए 12 समुद्री मील की दूरी तक है।
चार, भारत की बाह्य सीमाएं तथा समुद्री तटीय रेखाएं भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा सत्यापित अभिलेख या प्रधान प्रति से मेल खाती हैं। पृष्ठ 211 है।
सोलह दशमलव छह, जल प्रबंधन। आपने कक्षा छह में पढ़ा था कि अनेक स्थानों पर जल की नियमित आपूर्ति सुनियोजित पाइप तंत्र के द्वारा की जाती है। जब नागरिक प्राधिकरण पाइपों द्वारा जल की आपूर्ति करते हैं तो ये संभव है कि जल गंतव्य तक ना पहुंच पाए। आपने संभवतः जल आपूर्ति पाइपों में रिसाव को देखा होगा, जिससे बड़ी मात्रा में जल पाइपों से रिसकर बह जाता है। ये नागरिक अधिकारियों का उत्तरदायित्व है कि बहुमूल्य जल को इस प्रकार व्यर्थ होने से रोका जाए।
कुप्रबंधन अथवा बर्बादी व्यक्तिगत स्तरों पर भी हो सकती है। हम सभी जानबूझकर अथवा अनजाने में दांतों में मंजन करने, दाढ़ी बनाने, नहाने और कई अन्य क्रियाकलापों के दौरान जल की बर्बादी करते हैं। त्रुटिपूर्ण टोटियों से जल रिसाव उसकी बर्बादी का एक अन्य स्रोत है। उपयोग के दौरान जल की बर्बादी से ऐसा प्रतीत होता है जैसे भविष्य में हमें जल की आवश्यकता नहीं होगी।
हम जानते हैं कि वर्षा के रूप में जो जल हमें प्राप्त होता है, उसमें से अधिकांश ऐसे ही बह जाता है। ये बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन की बर्बादी है। वर्षा जल का उपयोग भौमजल स्तर की पुन:पूर्ति करने के लिए किया जा सकता है। इसे जल संग्रहण अथवा वर्षा जल संग्रहण कहते हैं, जिसके बारे में आपने कक्षा छह में पढ़ा था। ये मालूम कीजिए कि क्या आपके आसपास की किसी इमारत में जल संग्रहण तंत्रों को लगाया गया है।
हमारे देश में अनेक स्थानों पर जल भंडारण और जल की पुन:पूर्ति करने के लिए बावड़ी बनाने की प्रथाओं का सदियों से चलन रहा है। बावड़ी जल संचित करने का पारंपरिक तरीका था। समय के साथ बावड़ियों का रखरखाव बंद कर दिया गया, जिनसे इन जलाशयों में धीरे-धीरे गाद जमा होती चली गई। तथापि जल की अत्यधिक कमी के कारण इन क्षेत्रों के लोगों को इस प्रकार की तकनीकों पर पुनः विचार करना पड़ा। बावड़ियों को पुनः बनाया जा रहा है। जिन स्थानों में बावड़ियों का पुनः उत्थान किया गया है, वहां कम वर्षा के बावजूद जल की आवश्यकताओं का प्रबंधन भली भांति हो रहा है।
किसान भी अपने खेत में जल का उपयोग मितव्ययता से कर सकते हैं। संभवतः आपने बूंद यानी ड्रिप सिंचाई व्यवस्था के बारे में जाना होगा, जैसे कि चित्र 16.9 में दिया गया है। ड्रिप सिंचाई व्यवस्था कम व्यास के पाइपों द्वारा पौधों को पानी देने की तकनीक है, जो सीधे उनकी जड़ों तक जल पहुंचाती है।
एक केस अध्ययन। गुजरात के कच्छ क्षेत्र के भुजपुर नामक स्थान में वर्षा बहुत अनिश्चित रूप से होती है। वहां का ताजे जल का एकमात्र स्रोत भूमिगत जल ही है, क्योंकि इस क्षेत्र में नदियों में वर्ष भर पर्याप्त जल नहीं होता है। पिछले वर्षों में जल की मांग बढ़ गई है। भौमजल का उपयोग पुन:पूर्ति होने वाले जल से कहीं अधिक है। इसके परिणाम स्वरूप भौमजल स्तर चिंताजनक रूप से नीचे गिरता चला गया है। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में गांव वासियों ने एक गैर सरकारी संगठन के साथ मिलकर वर्षा जल संग्रहण का निश्चय किया। रुक्मावती नदी और उसकी अनेक सहायक नदियों पर 18 चेक डैम यानी बंध बनाए गए। इस तरह एकत्रित किए गए जल से मृदा में अंतःस्त्रवण की दर को बढ़ा दिया।
जिससे जलभरों की पुन:पूर्ति हो गई। इस क्षेत्र के किसानों के अनुसार अब कुओं में पानी वर्ष भर उपलब्ध रहता है और जो जल बहकर समुद्र में चला जाता था और व्यर्थ हो जाता था, अब सिंचाई के लिए उपलब्ध हो गया है। पृष्ठ 212 है।
यहां पृष्ठ 212 में चित्र 16.9 दिया गया है। इस चित्र में खेत में बूंद यानी ड्रिप सिंचाई व्यवस्था को दिया गया है। 16.7 आपकी भूमिका। क्या आप कभी अपने घर, विद्यालय अथवा किसी अन्य स्थान पर नल से पानी बहता देखकर उसे बंद करते हैं? रिसते हुए नलों से बहुत सा जल व्यर्थ बह जाता है। जल की बर्बादी को कम करने के लिए आप अनेक कदम उठा सकते हैं। आइए आपकी सहायता के लिए हम कुछ उदाहरणों पर विचार करते हैं। आप इनमें कई और तरीके जोड़ सकते हैं।
जल बचत आदतें। एक, मंजन या ब्रश करते समय नल को लगातार खुला न रखें।
दो, फर्श की धुलाई करने की बजाय उस पर पोंछा लगाएं।
तीन, यहाँ पर एक रिक्त स्थान दिया गया है जिसमें आप जल को बचाने के उपाय लिख सकते हैं।
16.8 पादपों पर जल की कमी का प्रभाव। आपने पाया होगा कि गमले के पादपों यानी पौधों को यदि कुछ दिनों तक पानी ना दिया जाए तो वो मुरझा जाते हैं और अंततः सूख जाते हैं। आपने अध्याय एक में पढ़ा था कि पादपों को अपना भोजन तैयार करने के लिए मृदा में से पोषक तत्व प्राप्त करने के लिए जल की आवश्यकता होती है। कल्पना कीजिए कि यदि पादपों के लिए जल उपलब्ध नहीं होगा तो उसका क्या परिणाम होगा।
पृथ्वी पर से हरियाली लुप्त हो जाएगी। इसका अर्थ जीवन का अंत हो सकता है, क्योंकि पादपों के न रहने का परिणाम ये होगा कि पृथ्वी पर न ही पर्याप्त भोजन, न ही ऑक्सीजन उपलब्ध होगी, न ही पर्याप्त वर्षा होगी और इनसे संबद्ध अनेकों अन्य समस्याएं उत्पन्न हो जाएंगी। एक सफल प्रयास। राजस्थान एक गर्म और शुष्क क्षेत्र है। जल की प्राकृतिक कमी की चुनौती को एक सफल प्रयास द्वारा हल कर दिया गया। सामाजिक कार्यकर्ताओं के एक दल ने अलवर जिले में एक शुष्क क्षेत्र को हरित स्थान में परिवर्तित कर दिया। उन्होंने पांच सूख चुकी नदियों अखेरी, रूपारेल, सरसा, भगिनी और जहाजवाली को जल संग्रहण द्वारा पुनर्जीवित कर दिया।
हमारा जल हमारा जीवन।
पृष्ठ 213 है। प्रमुख शब्द जलभर,
अवक्षय,
बूंद सिंचाई व्यवस्था,
भौमजल,
अंतःस्यंदन,
पुन:पूर्ति,
जल संग्रहण,
भौमजल स्तर।
अलवण जल।
आपने क्या सीखा? जल सभी सजीव जीवों के लिए अनिवार्य है। इसके बिना जीवन संभव नहीं है।
जल तीन अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव और वाष्प।
यद्यपि जल चक्र के द्वारा जल की आपूर्ति बनी रहती है, फिर भी विश्व के अनेक भागों में उपयोग योग्य जल की कमी है।
विश्व के विभिन्न भागों में जल का वितरण असमान है। ऐसा बहुत कुछ मानव क्रियाकलापों के कारण भी है।
उद्योगों की तेजी से वृद्धि, बढ़ती जनसंख्या, सिंचाई की बढ़ती आवश्यकताएं और कुप्रबंधन जल की कमी के कुछ कारण हैं।
हमें पाइपों द्वारा जल आपूर्ति के समय भवनों और अन्य स्थानों में रिसते नलों के कारण होने वाले जल की बर्बादी के प्रति जागरूक हो जाना चाहिए। जल के अनावश्यक उपयोग और अत्यधिक मात्रा में भौमजल का उपयोग करने से बचना चाहिए। भूमि में जल के पुन:पूर्ति को बढ़ाया जाना चाहिए।
समय की मांग है कि हर व्यक्ति जल का उपयोग मितव्ययता से करे।
यदि पौधों को कुछ दिनों तक पानी न दिया जाए तो वो मुरझा जाते हैं और अंततः सूख जाते हैं।
अभ्यास एक, यहाँ दिए गए वक्तव्य सत्य हैं अथवा असत्य। क, भौमजल विश्व भर की नदियों और झीलों में पाए जाने वाले जल से कहीं अधिक है।
ख, जल की कमी की समस्या का सामना केवल ग्रामीण क्षेत्रों के निवासी करते हैं।
ग, नदियों का जल खेतों में सिंचाई का एकमात्र स्रोत है।
घ, वर्षा जल का चरम स्रोत है। पृष्ठ 214 है।
दो, समझाइए कि भौमजल की पुन:पूर्ति किस प्रकार होती है।
तीन, किसी गली में 50 घर हैं जिनके लिए 10 नलकूप यानी ट्यूबवेल लगाए गए हैं। भौमजल स्तर पर इसका दीर्घावधि प्रभाव क्या होगा?
चार, मान लीजिए आपको किसी बगीचे का रखरखाव करने की जिम्मेदारी दी जाती है। आप जल का सदुपयोग करने के लिए क्या कदम उठाएंगे?
पांच, भौमजल स्तर के नीचे गिरने के लिए उत्तरदायी कारकों को समझाइए।
छह, रिक्त स्थानों की उचित शब्द भरकर पूर्ति कीजिए। क, भौमजल प्राप्त करने के लिए रिक्त स्थान तथा रिक्त स्थान का उपयोग होता है।
ख, जल की तीन अवस्थाएं रिक्त स्थान, रिक्त स्थान और रिक्त स्थान हैं।
ग, भूमि की जल धारण करने वाली परत रिक्त स्थान कहलाती है।
घ, भूमि में जल के अवस्त्रवण के प्रक्रम को रिक्त स्थान कहते हैं।
सात, इनमें से कौन सा कारक जल की कमी के लिए उत्तरदायी नहीं है? क, औद्योगिकरण में वृद्धि।
ख, बढ़ती जनसंख्या।
ग, अत्यधिक वर्षा।
घ, जल संसाधनों का कुप्रबंधन।
आठ, सही विकल्प का चयन कीजिए। क, विश्व की सभी झीलों और नदियों में जल की कुल मात्रा नियत यानी स्थिर रहती है।
ख, भूमिगत जल की कुल मात्रा नियत रहती है।
ग, विश्व के समुद्रों और महासागरों में जल की कुल मात्रा नियत है।
घ, विश्व में जल की कुल मात्रा नियत है।
नौ, भौमजल और भौमजल स्तर को बताते हुए एक चित्र बनाइए, उसे चिन्हित कीजिए।
विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप और परियोजना कार्य। एक, नाटक में भूमिका। आप अपने विद्यालय में जल खोजी गुप्तचर हैं। आपके दल में छह सदस्य हैं। विद्यालय परिसर का सर्वेक्षण करके यहाँ दी गई जानकारी एकत्र कीजिए। नलों की कुल संख्या
टपक रहे नलों की संख्या।
पृष्ठ 215 है। रिसने के कारण व्यर्थ हो रहे जल की मात्रा।
रिसाव के कारण।
अपनाए गए सुधार के उपाय। दो, भौम जल का दोहन। ये जानने का प्रयास कीजिए कि आपके क्षेत्र में कितने हैंडपंप हैं। इनमें से कुछ के मालिकों अथवा उपयोग करने वाले से बातचीत कर ये मालूम कीजिए कि जल कितनी गहराई पर मिला था। यदि गहराइयों में कोई अंतर हो तो उसके संभावित कारणों के बारे में विचार कीजिए। अपनी जानकारी के आधार पर रिपोर्ट लिखिए और उस पर अपनी कक्षा में चर्चा कीजिए। यदि संभव हो तो किसी ऐसे स्थान पर जाइए जहां हैंडपंप लगाने के लिए बोरिंग यानी संछिद्रण की जा रही हो। पूरे प्रक्रम को सावधानी पूर्वक नोट कीजिए और उस स्थान पर भौमजल स्तर की गहराई का पता लगाइए।
तीन, वर्षा जल को संचित करना। पारंपरिक विधियां। कक्षा में चार से पांच छात्रों के समूह बना लीजिए और जल संग्रहण की विभिन्न पारंपरिक विधियों पर एक रिपोर्ट तैयार करिए। यदि संभव हो तो यहां दी गई वेबसाइट से जानकारी प्राप्त कीजिए। www.rainwaterharvesting.org।
चार, जल का संरक्षण। घरों में और विद्यालय में जल संरक्षण के लिए एक अभियान चलाइए। अन्य लोगों को जल संसाधनों के महत्व के बारे में बताने के लिए पोस्टर बनाइए।
पांच, किसी प्रतीक अथवा लोगो का सृजन। जल की कमी को बताने वाला कोई लोगो अथवा प्रतीक बनाने के लिए एक प्रतिस्पर्धा का आयोजन कीजिए।
क्या आप जानते हैं?
कोठापल्ली गांव के समीप जल संभर प्रबंधन परियोजना द्वारा जल प्रबंधन के महत्व पर प्रकाश डाला गया है। परियोजना के नाटकीय परिणाम आए हैं। भौमजल स्तर बढ़ गया है। हरित क्षेत्र में वृद्धि हुई है। इसके परिणाम स्वरूप इस उपबंजर क्षेत्र में उत्पादकता और आय में आशातीत वृद्धि हुई है। इसी के साथ 18 पाठों की इस पुस्तक का पाठ 16 है, शीर्षक जल एक बहुमूल्य संसाधन यहाँ समाप्त हुआ। वाचन शालिनी सिंह और वैभव श्रीवास्तव।
तकनीकी नियंत्रण शानू मुक्सीम। निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती। निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन। तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.